हम देख रहे हैं कि एक सेगमेंट लगातार बजिंग है, केबल और वायर का सेगमेंट, वहां पर चमक बरकरार है। आज की सुस्ती पर मत जाइएगा, पिछले दिनों जो हमने तेजी देखी है हम उसकी बातचीत कर रहे हैं, लेकिन क्या ये तेजी और बढ़ेगी? हालांकि एक कहीं ना कहीं क्रूड के डेरिवेटिव्स का भी थोड़ा सा इंपैक्ट होता है क्योंकि रॉ मटेरियल में उनका एक हिस्सा होता है, इसको भी समझेंगे। और आगे डिमांड कैसी दिख रही है, क्योंकि देखिए Q2 थोड़ा सा ना दूसरी तिमाही जो होती है, दूसरी तिमाही यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर, ये थोड़ी सी कमजोर रहती है, लेकिन ये, ये कमजोरी इस बार दिखी नहीं, लगातार तगड़ी डिमांड रही। आगे तो खैर फेस्टिवल सीजन भी है, लोग घरों की बाइंग भी करते हैं, तो निश्चित तौर पर इनके लिए डिमांड बढ़ती हुई दिखती है। जरा समझ लेते हैं कि आगे अभी कितनी तेजी होगी हैवेल्स में, KEI में, पॉलीकैब में, ये शेयर आगे से आगे कैसा करेंगे। हमारे साथ हैं कि एक बेहद खास मेहमान, ये सारी चीजें आपको समझाने के लिए, बताने के लिए और शेयरों की पहचान करने के लिए भी शेयरखान से associate VP research Khadija Mantri. Khadija, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। सबसे पहले आपसे यही समझेंगे, देखिए लगातार तेजी हमने देखी है कि KEI का शेयर ढाई हजार करोड़ रुपए के ऊपर निकल गया, पॉलीकैब का शेयर पांच हजार रुपए के ऊपर निकल गया, तो मोमेंटम लगातार बरकरार है और मार्केट कैप में ना सिग्निफिकेंट हमने जंप देखा है। लेकिन क्या आपको लगता है कि एक Valuation वाला जो फैक्टर है थोड़े से उसको नजर में रखनी चाहिए? क्या आपको ऐसा लग रहा है कि अब थोड़े से स्टॉक्स महंगे हो गए हैं, नया निवेश करते वक्त थोड़ा सा सावधानी बरतनी चाहिए?
जी हाँ, सी डेफिनेटली short term के लिए अब मुझे थोड़ा अपसाइड कम लग रहा है Cables कंपनीज में, because Q1 के जो <clears throat> uh, नतीजे थे वो काफी अच्छे थे। पॉलीकैब का 50% वॉल्यूम ग्रोथ था और सबका 20% वॉल्यूम ग्रोथ आया था दूसरी कंपनीज का भी। तो अब Q2 में थोड़ा वॉल्यूम ग्रोथ भी सबड्यूड होगा and valuation are also at peak. We have never seen such valuation in cables companies पहले। तो short term में अगर आप देखेंगे तो अपसाइड कम हो सकता है, Q2 के बाद थोड़ा करेक्शन भी आ सकता है। But if you take a long term view तो उसमें क्या हो रहा है कि सभी कंपनीज कैपेसिटी एक्सपांशन कर रही हैं। हेवेल्स है, पॉलीकैब है, KEI इंडस्ट्रीज है, क्योंकि वो देख रहे हैं कि एक दो साल तक जो डिमांड है वो जबरदस्त रहेगी, कंस्ट्रक्शन सेक्टर से, रियल एस्टेट से, ऑयल एंड गैस, माइनिंग, सब इंडस्ट्रियल सेक्टर से भी काफी तगड़ी डिमांड आएगी। और एक्सपोर्ट बिजनेस भी सबका अब स्केल अप होगा, बिकॉज अभी तक सिर्फ 5 से 10% ऑफ रेवेन्यू एक्सपोर्ट से आता है मोस्टली कंपनीज का, केबल कंपनीज का। तो वहां पे भी उन्हें डिमांड दिख रही है मिडल ईस्ट में, लैटिन अमेरिका में। तो इफ अगर हम कैपेसिटी एक्सपांशन देखें और कंपनीज जिस तरह से निवेश कर रही है कैपेसिटीज बढ़ाने में, तो Long Term में फिर Valuation एडजस्ट हो सकते हैं अगर अर्निंग्स ग्रोथ ज्यादा अच्छी आ गई तो।
Khadija, very valid point, क्योंकि ऑफ कोर्स वैल्यूएशंस इनके काफ़ी हैं, वैल्यू कहीं ना थोड़े से महंगे ज़रूर कुछ स्टॉक्स हो गए हैं। और आप जो ये बात कर रहे हैं कि कैपेसिटी एडिशन कर रहे हैं, कैपेक्स कंपनीज अनाउंस कर रही हैं, तो क्या उस केस में दोनों सिनेरियो हमें समझाइए प्लीज कि ये जो स्पर्ट हम देख रहे हैं पिछले कई क्वार्टर से, और क्योंकि कंपनियां गाइडेंस अब तक जो दे रही हैं वो 16-17% की गाइडेंस दे रही हैं, कैपेक्स भी एट द सेम टाइम साथ में करने की बात कर रही हैं, तो कहीं ना कहीं कहीं ओवर सप्लाई जैसा एक सिनेरियो भी हो सकता है क्या?
ओवर सप्लाई का तो uh, इतना सिनारियो होना थोड़ा मुश्किल है, बिकॉज कैसा है ना कि एक्सपेंशन जो हो रहा है वो सारी कंपनीज एटलीस्ट 90% कैपेसिटी पे पहुंच के फिर एक्सपेंशन कर रही है और एकदम ज्यादा नहीं कर रहे हैं। जैसे के आई के आई का जो केपेक्स है वो अभी 300 टू 350 करोड़ है। हेवेल्स इंडिया ने भी कर्नाटका में जो एलटी Cables के लिए जो कर रहे हैं केपेक्स वो 300 टू 400 करोड़ है और उसमें वो रेवेन्यू जनरेट करने की बात कर रहे हैं 500 करोड़ तक की। तो वो पॉसिबल है। का जो डिमांड है अगर वो भी रही, स्टेबल रही, तो उसमें भी वो लोग उतना रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। तो एक दो साल के लिए मुझे नहीं लगता है कि ओवर सप्लाई हो जाएगा, बिकॉज फिर ये भी हो रहा है कि एक्सपोर्ट मार्केट्स भी ओपन अप हो रहे हैं इंडियन कंपनीज के लिए, बिकॉज दूसरी जो कंट्रीज है वो चाइना प्लस वन ऑप्शन देख रही है। तो अगर हम लोग लास्ट साल ईयर का भी देखेंगे तो KEI है, पॉलीकैब है, इन सब के एक्सपोर्ट रेवेन्यूज की भी ग्रोथ हुई है, हालांकि लोअर बेस पे हुई है लेकिन फिर भी ग्रोथ है और सब कंपनीज बुलिश हैं ऑन एक्सपोर्ट्स ऑल्सो। तो थोड़ी कैपेसिटी एक्सपोर्ट्स मार्केट के लिए भी हमारी डिविएट हो सकती है बाद में।
मेरे डोमेस्टिक डिमांड तो बहुत स्ट्रॉन्ग ही, एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है, पूरा स्पेस अच्छा खासा बजिंग है। और यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे थे कि केबल एंड Wire Stocks में किस तरह का अपसाइड दिख सकता है। बिल्कुल शुक्रिया खजीदा आज समय देने के लिए और ये डिस्कशन हमारे साथ करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।